ओहो हो भाई, ओहो इतनी खुशी भाई, इतनी खुशी, कहीं खुशी के मारे हार्ट अटैक ना आ जाए भाई। अब मैं ये क्यों, ये खुशी क्यों है सभी को पता है भाई, आरसीबी फाइनल में पहुंच गया Mumbai Indians को हरा के। अब देखो इनका खुशी देखो भाई, सारे जो आ, जो मैच हुआ, मैच होने के बाद जो आरसीबी जीता उसके बाद का खुशी देखो, कितना जश्न बनाया इन्होंने। Smriti Mandhana का रिएक्शन देखो भाई, ये तो शौक में क्या हम RCB team RCB team final में पहुंच गया, ये शौक में थी आर Smriti Mandhana. देख सकते हो यहाँ पे देखो आ, ब्लू ऑरेंज कैप विनर भी बन चुकी है एलिसा पेरी, और सबसे बड़ा योगदान भी एलिसा पेरी का ही रहा इस मैच में। अगर एलिसा पेरी वो पारी नहीं खेलती, वो इनिंग नहीं खेलती, तो मैं बता रहा हूँ बाय गॉड आरसीबी नहीं पहुंच पाता फाइनल में भाई। देखो आरसीबी का जैसे मेंस क्रिकेट में आरसीबी टीम का एबी डिविलियर्स जैसे अब विराट कोहली के आउट होने के बाद आता था और प्रदर्शन करके चला जाता था, वैसे या वुमेन्स आरसीबी में यहाँ पे एलिसा पेरी, वो एबी डिविलियर्स एलिसा पेरी है वुमेन्स आरसीबी में। अब बोलोगे कैसे भैया, क्योंकि जब भी Smriti Mandhana आउट होती है, जब भी वो नहीं चलती है, तो कौन चल रहा है भाई, आप ही देखो ना, आरसीबी की तरफ से एलिसा पेरी चल रही है। अब तो भैया इन्होंने ऑरेंज कैप भी यहाँ पे अपने नाम कर लिया है, इस पूरे सीजन में सबसे ज्यादा रन मारने वाला प्लेयर बन चुकी है। और भैया क्या देखो क्रश तो है सबका, और जो पारी खेल रही है ना क्या बताऊं, Smriti Mandhana गजब का पारी खेलती है। लेकिन इसमें देखो जहां खेलना चाहिए तो वहां नहीं खेल पाई, बल्कि सेमीफाइनल में नहीं खेल पाई, लेकिन एलिसा पेरी बहुत ही अच्छा पारी खेली भाई, गजब खुशी देखो आप इन सब का। और आज का हाईलाइट सही रहा, देखो मैं आपको बताता हूँ पूरा मैच में क्या हुआ। देखो सबसे पहले बात, मैच में टॉस होता है और आरसीबी टॉस जीत जाता है, और आरसीबी टॉस जीत के लेता क्या है, बैटिंग। सभी लोग शौक में हो जाते हैं भाई कि बैटिंग क्यों लिया आरसीबी, भाई आरसीबी बैटिंग क्यों लिया, क्योंकि बैटिंग कर वो बॉलिंग करके जीत सकते थे, लेकिन उन्होंने बैटिंग चूज किया और मात्र 138 रन समथिंग शायद इसी के अगल बगल में रन बनाया, तो सब कुछ शौक में हो गया, आरसीबी तो गया आज टाटा बाय बाय हो गई, क्योंकि 138 रन कौन नहीं मार पाता, 38 रन ही था ना भाई शायद, हाँ 38 रन ही था मेरे माइंड के हिसाब से, तो उतना कम रन आ, कौन नहीं मार पाता। सो बताओ, Mumbai Indians के सामने खेल रही थी आरसीबी की टीम और इतना भयानक टीम के सामने इतना कम रन, अब सभी आरसीबी टीम और सभी सभी आरसीबी फैंस का तो माथा झंझना गया था, लग रहा था भाई अब कुछ नहीं हो सकता, हम लोग फाइनल में नहीं पहुंच सकते, इस साल का अपना हमदे नहीं हो सकता। लेकिन नहीं, जैसे आरसीबी में मेंस में विराट कोहली अपना दम नहीं तोड़ते हैं, हर जूट लगा के पूरा मैच में खेलते हैं, वैसे ही Smriti Mandhana ने भरोसा दिखाया अपने बॉलरों पे और बॉलिंग भी बहुत अच्छा किया सारे बॉलर्स ने, और उतना रन भी नहीं मार पाया मुंबई इंडियन। और सबसे बड़ा हाथ ये है कि वो ओपनिंग, जो मुंबई इंडियन का ओपनिंग है, उन लोगों को पहले सबसे पहले विकेट गिराती है, और खास करके Harmanpreet Kaur का जब विकेट गिरता तो लगता अब अब लग रहा है कि ये मैच जीत सकता है और फाइनली वो मैच जीत गया। थ्रिल मैच हुआ भाई, लास्ट के दो ओवर में का भी थ्रिल मैच था, बारह तेरह रन चौदह रन चाहिए था, लेकिन लास्ट ओवर तक मैच जाता है। अब दो बॉल पे एक, दो बॉल पे आठ रन चाहिए था, जहां एक रन लेती, एक बॉल पे छह रन मारती तो ड्रॉ होता, लेकिन नहीं मार पाती और आरसीबी मैच जीत जाता। बाय गॉड आज का highlights यही रहा कि आरसीबी जीत गया, फाइनल में पहुंच गया। अब सत्रह तारीख को फाइनल खेलेगा दिल्ली कैपिटल के साथ और बहुत मजा आने वाला। अगर वो मैच जीत जाता है ना तो आरसीबी टीम पहली बार गर्व से बोल सकती है कि हमारे पास भी आईपीएल ट्रॉफी है। हाँ, मेंस क्रिकेट में नहीं, लेकिन वुमेन्स क्रिकेट का दूसरा सीजन में ही आरसीबी विनर बन सकता है। हो सके तो दिल्ली कैपिटल के पास भी एक भी आईपीएल ट्रॉफी नहीं है, ना ही वुमेन्स में और ना ही मेंस में। तो हो सके ये दोनों के पास एक भी आईपीएल ट्रॉफी नहीं है, दो भी एक दो भी जो फाइनल जीतेगा सत्रह तारीख वाला वो पहला आईपीएल ट्रॉफी अपना उठाने वाला है दिल्ली कैपिटल। तो भाई साहब मजा आने वाला है। आपको ये मैच कौन कौन देखा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दिखाना, और सबसे अच्छा पार्ट क्या लगा आपको इस मैच में वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। आज का highlights क्या रहा हो तो मैंने बता दिया। बाय गॉड जितनी खुशी ये लोग है ना उतनी खुश हम सारे आरसीबी फैंस हैं। देखो मैं फैन मेरा सबसे मेरा फेवरेट टीम है चेन्नई सुपर किंग, लेकिन WPL में चेन्नई सुपर किंग नहीं है तो मेरा सेकंड फेवरेट टीम है आरसीबी, इसलिए मैं आरसीबी को सपोर्ट भी कर रहा था। और थोड़ा देर के लिए तो लग रहा था भाई क्या किया आरसीबी ने, बैटिंग ले लिया वहां तक ठीक है, रन भी नहीं अच्छा खासा मारा था, लेकिन फिर भी हमारे बॉलर्स ने बहुत ही अच्छा किया और जीत गया। बहुत देखो जो यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं उन लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि आने वाला जितना आईपीएल है और जितना भी आने वाला आईपीएल है, जितने भी मैच खत्म होंगे, जैसे ही मैच खत्म होंगे वैसे हम लोग लाइव आते हैं इस चैनल पे और उस मैच के बारे में बात करते हैं। तो आप लोग प्लीज़ बाय गॉड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, उससे आप लोगों को बहुत बेनिफिट होगा। हम लोग आपके फेवरेट टीम के highlights के बात करेंगे, उस टीम का जो मैच होगा उसके बारे में बात करेंगे। जैसे मैच खत्म होता है वैसे ही इस चैनल पर लाइव आएंगे। और इस चैनल में बहुत सारे आपको चीज़ देखने को मिलेंगे। आप बोलोगे क्या क्या इस चैनल में, इस चैनल में खासियत क्या है। खासियत ये भी जो भी इंडिया का मैच आता है या फिर कोई भी WPL का मैच या फिर आईपीएल का मैच आता है, उसमें से जो भी मैच होता है उसका हम लोग प्लेइंग इलेवन वीडियो कि कौन सा प्लेइंग इलेवन खेल सकता है और कौन वो दोनों मैच जीतेगा। जैसे चेन्नई सुपर किंग और आरसीबी का पहला मैच है आईपीएल का, तो वो दोनों में से कौन मैच जीतेगा उसका कंपेरिजन वीडियो लाते हैं और वोटिंग भी हम लोग करवाते हैं और वोटिंग में जो जीतता है उसका हम लोग लाइव कंपेरिजन वीडियो में बना के देते हैं, उसमें दिखाता हूँ कि कौन जीता है। तो कंपेरिजन वीडियो मैंने बना के रखा हुआ है चैनल पे, सारे जितने भी अभी आईपीएल के वीडियो, आईपीएल के मैचेस आने वाले सारे सारे टीम का और सारे मैचेस का, तो जाके जरूर चेकआउट करना। और बहुत ही अच्छे फनी शॉर्ट्स वीडियो आते हैं, इंटरेस्टिंग शॉर्ट्स वीडियो आते हैं और अमेजिंग शॉर्ट्स वीडियो आते हैं। और इस चैनल पे क्रिकेट न्यूज़ भी सबसे पहले आते हैं, तो आप लोग सब्सक्राइब करोगे तो फायदे में रहोगे। आज का हाईलाइट चाहिए कि यहाँ पे जीत चुका है आरसीबी। और ये लाइव मैं अभी लाइव भी आया था, ये वीडियो बनाने से पहले मैं लाइव भी आया था इस चैनल पे। ये तो वीडियो अभी डल रहा है ना, लेकिन मैं रात को लाइव आया था, यानी कि जब मैच खत्म हुआ था उसके बाद हर मैच के बाद मैं लाइव आता हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, आप लोग बेनिफिट में रहोगे। आप लोग से बात करने में मुझे बहुत ही ज़्यादा मज़ा लगता है। तो भाई गॉड, बस आरसीबी जीत जाइए फाइनल, तो उसके बाद ये नहीं बोलने को होगा कि इस साल कप नाम दे, इस साल कप नाम दे, क्योंकि एक कप फिर फिलहाल के लिए तो Smriti Mandhana के कारण आ जाएगा। चलो बेशर्मी का हद होगा थोड़ा क्या कि आरसीबी जो मेंस क्रिकेट का आरसीबी है उन लोगों को थोड़ा शर्म लगेगा कम से कम कि हम लोग से पहले जो सत्रह पंद्रह सोलह साल से खेल रहे हैं जो नहीं जीत पाए, और आरसीबी वुमेन्स टीम अपना दूसरा सीजन में जीत जाएगी। लेकिन जीतेगा या नहीं जीतेगा वो वक्त बताएगा, लेकिन मैं कंफर्म नहीं बता सकता हूँ कि जीतेगा, लेकिन उम्मीद ये रहेगा कि जीत जाए। और आप लोग प्रे भी करना कि आरसीबी जीत जाए, अगर आरसीबी फैंस हो, अगर दिल्ली कैपिटल के फैन हो तो दिल्ली कैपिटल के लिए प्रे करो। मिलते हैं अगले वीडियो में, thank you and good bye. और जाके हमारे चैनल पे कंपेरिजन वीडियो जरूर देखना, प्लेइंग इलेवन वीडियो देखना कि कौन आपका फेवरेट टीम का प्लेइंग इलेवन वीडियो भी मैंने चैनल पे डाला हुआ है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, thank you and good bye. तो चलो हम लोग इस वीडियो को एंड करते, thank you इस वीडियो में आने के लिए।